कोविड नाइंटीन के कारण मृत्यू। नए मामलों में 503 नए मामले प्रवासी और 402 उमानी के थे। MOH के अनुसार देश में कुल मामले अब 29,471 हो गए हैं, जिन में 15,552 अब स्वस्थ हैं और 131 मौते शामिल हैं। नीजी कमपनियों को दिये गए निर्देशों का पालन करना होगा। जन्शक्ती मंत्राले यानी The Ministry of Manpower ने कुरोना वाइरिस से निपटने के लिए नीजी कमपनियों के लिए शर्तों की एक सूची जारी की और उलंगन करने पर 500 रियाल तक का जुर्माना लगाया जाएगा। कारिस्थल पर विभिन भाशाओं में जागरुकता संबंधी पोस्टर लगाना होगा और विफल रहने वालों के लिए 100 रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। यह निर्णे उलंगन के कारण और जुर्माना राशी की मात्रा को निर्दिष्ट करता है। पहला, COVID-19 के प्रसार को सीमित करने के लिए अपातकालीन यूजना के अभाव में 300 रियाल का जुर्माना। दूसरा, मास्क नहीं पहनने और हैंड सानिटाइजर नहीं होने के लिए 100 रियाल का जुर्माना। तीसरा, धर्ममीटा नहीं होने के लिए 100 रियाल और कारिस थल्या श्रमिकों के निवास पर सामाजिक दूरी के अभाव में 100 रियाल का जुर्माना। चौथा, वाईरिस से संक्रमित होने के संदेह में श्रमिकों के लिए एक विशेश रिकॉर्ड के अभाव में 500 रियाल का जुर्माना और पांच्वा, श्रमिकों के निवास से श्रमिकों और आने जाने वाले लोग के प्रवेश और निकास की निगरानी के लिए सुरक्षा गार्डों की अनुपस्तिरी में 500 रियाल का जुर्माना